अगर आप घर बैठे ज़ीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करना चाहते हैं पाँच मिनट में अपने मोबाइल फ़ोन से और वो भी फुल केवाईसी के साथ, तो ICICI bank आपके लिए फर्स्ट चॉइस बन सकता है। ICICI bank के इस ज़ीरो बैलेंस अकाउंट को हम माइन सेविंग अकाउंट के नाम से भी जानते हैं। जिस समय ICICI bank mine saving account लेकर आया था तो ये पूरी तरीके से ज़ीरो बैलेंस अकाउंट था और यहाँ पर दोस्तों इसे खोलना भी काफ़ी आसान था। आज के समय में ये ज़ीरो बैलेंस अकाउंट तो है, लेकिन इसे खोलना आसान नहीं है। जैसे जैसे माइन सेविंग अकाउंट पॉपुलर होता गया, वैसे वैसे ICICI bank इसे खोलने के तरीके में भी बदलाव करता गया। दोस्तों इस ज़ीरो बैलेंस अकाउंट के साथ आपको debit card, chequebook, net banking, mobile banking और यूपीआई सभी फैसिलिटीज दी जाती हैं। दोस्तों अगर आप भी 2022 में इस अकाउंट को ओपन करने जा रहे हैं तो मैं कहूंगा आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देख लीजिए, क्योंकि इस वीडियो में मैंने इस ज़ीरो बैलेंस अकाउंट को ओपन करने का नया और कंप्लीट तरीका बताया है। तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है जतिन और आपका स्वागत है मेरे चैनल Jatin Saini Tech पर। अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को ऑन जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही वीडियोज लाते रहते हैं। तो अकाउंट ओपन कैसे करना है, या तो आप ICICI bank की वेबसाइट पर चले जाइए, वहां पर माइन सेविंग अकाउंट आपको मिल जाएगा। नहीं तो आप नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, मैंने वहां पर डायरेक्ट आपको इस अकाउंट को ओपन करने का लिंक दिया है। जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे, मोबाइल में ओपन कीजिए या लैपटॉप में ओपन कीजिए, आपके सामने ऐसा इंटरफेस चला आएगा। यहीं से आप ये माइन सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। सबसे पहले आपको बताया जाता है केवल चार स्टेप में आप अकाउंट ओपन कर सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले है आपसे आपका मोबाइल नंबर पूछा जाता है, तो यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालते ही नीचे ईमेल आईडी का ऑप्शन आ जाता है, नीचे आपको ईमेल आईडी अपनी डाल देनी है। ईमेल आईडी डालने के बाद नीचे पैन कार्ड नंबर मांग लिया जाता है, तो आपको नीचे पैन कार्ड नंबर भी अपना डाल देना है। जैसे ही आप अपना पैन कार्ड नंबर डाल देते हैं, नीचे टर्म्स एंड कंडीशन है, उनको आपको एक्सेप्ट करना है। ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी चला जाता है, तो वो ओटीपी आप यहाँ पर फिल करेंगे। एक बात ध्यान रखिएगा, जो मोबाइल नंबर आप डालेंगे वह मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ भी लिंक होना चाहिए। उसके बाद आप इस पेज पर आएंगे, यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड का नंबर डालना होता है। आप अपना आधार कार्ड का नंबर डालेंगे, नीचे सेंड ओटीपी का बटन आएगा, आप वहां पर क्लिक कर दीजिएगा। आपके आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर जुड़ा हुआ है उस पर एक ओटीपी चला जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पर डाल देना होता है। ओटीपी डालते ही आप नेक्स्ट पेज पर चले जाते हैं। मैंने आपको बता दिया था कि जब आप अकाउंट ओपन करेंगे वही मोबाइल नंबर डालिएगा जो आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है। उसके बाद आप जो है इस पेज पर चले जाते हैं। यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल देनी होती है। सबसे पहले आपका पैलेस ऑफ बर्थ, यहाँ पर आप अपना जिला भी दे सकते हैं या फिर जिस भी सिटी में आप रहते हैं अपनी सिटी का नाम आप यहाँ पर दे दीजिएगा। उसके बाद है आपका यहाँ पर ऑक्यूपेशन, मतलब आप काम क्या करते हैं। यहाँ पर आपको रिटायर्ड, यहाँ पर आपको सेल्फ एम्प्लॉयड, सैलरीड भी मिल जाता है। अगर आप जो है रिटायर्ड हैं, हाउसवाइफ, स्टूडेंट हैं तो डिपेंडेंट वहाँ पर सिलेक्ट कीजिएगा। फिर आप ऑक्यूपेशन टाइप में जाएंगे तो वहाँ पर आपको रिटायर्ड, हाउसवाइफ और स्टूडेंट के ऑप्शन मिल जाते हैं। तो हमने यहाँ पर स्टूडेंट सेलेक्ट कर लिया है। उसके बाद आपसे पूछा जाता है आपका सोर्स ऑफ इनकम, मतलब आपकी कमाई किस तरीके से होती है। अगर आपका सोर्स ऑफ इनकम वहाँ पर नहीं है तो अदर्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं। फिर उसके बाद है आपकी इनकम रेंज, मतलब आप जो है एक साल में कितना कमा लेते हैं। उसके बाद है आपकी एजुकेशन, आपने पढ़ाई कहाँ तक की हुई है। उसके बाद है आपका इंस्टीट्यूट का नेम। हमने यहाँ पर स्टूडेंट सेलेक्ट किया तो हमें इंस्टीट्यूट का नेम यहाँ पर देना होगा, हम कहाँ पर पढ़ाई कर रहे हैं।
उसके बाद आप कंटिन्यू करेंगे, इस पेज पर आएंगे, यहाँ पर बस आपको अपना फादर नेम और मदर नेम देना है, नीचे टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना है और कंटिन्यू कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पर जाएंगे, वहाँ पर आपको अपना स्टेट, अपनी सिटी और यहाँ पर नीचे रेफरेंस कोड है वो देने की ज़रूरत नहीं है, बस आपको नीचे कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। जो भी डिटेल आपने अभी तक डाली है वो आपके सामने आ जाती है। इस पेज पर आपको कुछ भी छेड़छाड़ नहीं करनी है, बस आपको यहाँ पर सबसे नीचे चले जाना है। यहाँ पर जाएंगे, टर्म्स एंड कंडीशन को आप एक्सेप्ट करेंगे और नीचे कंटिन्यू का बटन आएगा, आप कंटिन्यू पर क्लिक कर दीजिएगा। फिर उसके बाद फिर से आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा, आपको यहाँ पर ओटीपी डालना है, नीचे वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक कर देना है। अभी आप देखेंगे ये है सबसे बेकार पार्ट्स जो हाल ही में माइन सेविंग अकाउंट में ऐड किया गया है। यहाँ पर आपको बताया जाता है कि आपको फंड ऐड करना होगा अपने अकाउंट में। यहाँ पर मिनिमम पच्चीस हज़ार रुपये अपने अकाउंट में ऐड करने होंगे इस अकाउंट को ओपन करने के लिए। यहाँ पर खाता तो आपका जीरो बैलेंस ही है, लेकिन आपको अकाउंट ओपन करने के लिए पच्चीस हज़ार रुपये इंस्टेंट आपको इसमें ऐड करने होंगे। जब आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा आप इनको निकाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अभी के लिए यहाँ पर आप जितने भी रुपीज़ ऐड करना चाहते हैं मिनिमम पच्चीस हज़ार आपको ऐड करने होंगे। तो पच्चीस हज़ार रुपीज़ आप ऊपर डालेंगे, नीचे यूपीआई डालेंगे और यूपीआई के द्वारा आप यहाँ पर फंड ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर आप पच्चीस हज़ार से लेकर पिछहत्तर हज़ार रुपीज़ तक ऐड कर सकते हैं। जब आप पैसे ऐड कर लेंगे, किसी वजह से अगर आपका अकाउंट ओपन ना हो पाए तो सात दिन के अंदर जहां से आप पैसे ऐड करेंगे वहां पर दोबारा से ICICI bank के द्वारा डिपॉजिट कर दिए जाते हैं। जब आप फंड ऐड करेंगे उसके बाद आप वीडियो केवाईसी के पेज पर चले जाएंगे। तो यहाँ पर चलिए दोस्तों, हम यहाँ पर पच्चीस हज़ार रुपीज़ ऐड कर लेते हैं और उसके बाद कैसे आपको वीडियो केवाईसी करना है वो आपको बता देते हैं। जैसे आप फंड ऐड करेंगे उसके बाद आपके सामने ऐसा पेज आएगा, यहाँ पर आपको वीडियो केवाईसी करनी होगी। नीचे प्रोसीड का बटन आएगा, आपको प्रोसीड पर क्लिक करना होगा। वीडियो केवाईसी करना काफ़ी सिंपल होता है। यहाँ पर आपके सामने एक बटन आएगा click here to start video KYC का, बस आपको वहाँ पर क्लिक करना है। एक ICICI bank की तरफ से एक एजेंट आपके साथ जुड़ जाएगा, जो भी परमिशन मांगेगा कैमरा की उनको अलाउ कर देंगे। वो एजेंट आपसे आपका नाम पूछेगा, आपका ओरिजिनल पैन कार्ड देखेगा, आपका जो है यहाँ पर एक फोटो क्लिक करेगा और यहाँ पर आपसे सिग्नेचर कराएगा। सिग्नेचर कैसे कराएगा, एक व्हाइट पेज आप अपने साथ रखेंगे, उसके ऊपर ब्लैक या ब्लू पेन से सिग्नेचर करेंगे और उसके बाद उस एजेंट को आप दिखा देंगे। उसके बाद वो आपसे बोल देगा कि आपका वीडियो केवाईसी यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। और साथ ही यह भी वो आपको बता देता है कि जो आपका welcome kit होता है जिसके अंदर डेबिट कार्ड, चेकबुक होते हैं, वो सात दिनों के अंदर आपके घर के एड्रेस पर आ जाता है। जैसे ही आपका वीडियो केवाईसी कंप्लीट होगा आपका ये जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन कर दिया जाएगा। आपको आपका अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड मोबाइल नंबर के द्वारा या फिर ईमेल आईडी पर मिल जाता है। तो दोस्तों यही तरीका है ICICI bank में दो हज़ार बाईस में जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करने का। आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करने के बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन जरूर कर लीजिएगा। तो हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में।